स्टार्ट करते हैं द मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, और उस चैप्टर का नाम है, हम लोग ऐसे चैप्टर तो बहुत, अ, निगेटिव सेंस में लेते हैं, मालूम है कि नहीं? नहीं, अच्छा देखो आ गया चैप्टर। देखो, profit and gains of business और Profession, the most important. Shortcut में इसको हम लोग नाम देते हैं PGBP. ये PGBP है क्या, ढंग से सुनेंगे। जैसे हम लोगों ने सैलरी देखा, हाउस प्रॉपर्टी देखा, हर एक पर्टिकुलर चैप्टर का, या यहाँ पर चैप्टर नहीं बोलेंगे, जब हम बेयर एक्ट पढ़ते हैं तो वहाँ चैप्टर का मतलब दूसरा होता है। ये चैप्टर नंबर 4 में कवर होता है सारे के सारे हेड्स ऑफ इनकम, लेकिन वहाँ पर हम नहीं जा रहे। इस चैप्टर की अगर बात करें पर्टिकुलर टॉपिक की, तो इसका चार्जिंग सेक्शन स्टार्ट होता है सेक्शन 28 से। कहाँ से? सेक्शन 28 से इसका चार्जिंग सेक्शन स्टार्ट होता है। चार्जिंग सेक्शन जैसा हम लोगों ने सैलरी में देखा था सेक्शन नंबर 15, अच्छा हाउस प्रॉपर्टी में देखा था सेक्शन नंबर 22, और आज हम लोग देख रहे हैं सेक्शन नंबर 28। ये आपका चार्जिंग सेक्शन है जो ये बताता है कि कौन सी चीजें आपकी PGBP में टैक्सेबल होती हैं, इस पूरे चैप्टर का स्कोप क्या है। ठीक, ये वो चैप्टर है जो आपको यहाँ पर नहीं बल्कि पूरा CA, CS या CMA बनने तक, अब जिएँगे साथ साथ मरेंगे भी साथ साथ, ये याद रखना। अब जब तक तुम लोग जिंदा हो, सांस ले रहे हो, बीइंग अ प्रोफेशनल या Accounts बैकग्राउंड के स्टूडेंट या कुछ भी करोगे फ्यूचर में, ये चैप्टर आपको हर जगह काम आएगा। आने तो बहुत काफी सारे चैप्टर हैं, लेकिन इसका रोल क्या होगा जैसे जैसे पढ़ोगे समझ में आएगा।
अच्छा, चार्जिंग सेक्शन का मतलब क्या है? मैंने कहा ना पूरे स्कोप को कवर करता है। हम केवल इतना बोल दें कि अगर कोई बंदा बिजनेस या Profession करता है और उससे कोई इनकम अर्न करता है, that shall be charged to tax under the head PGBP. This is a very very narrow scope coverage of this particular chapter. इसके बहुत बियॉन्ड जाकर के ये बात करता है कि कौन-कौन सी चीजें हमारे पास कवरेज होंगी PGBP में टैक्स लगाने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं और ढंग से सुनेंगे। अगर कोई पर्सन कोई इनकम अर्न करता है during the previous year from its business और Profession, बिजनेस Profession दोनों को कवर किया है। सर लीगल बिजनेस या इलीगल बिजनेस, लीगल Profession या इलीगल Profession? अरे बोलो दोनों। Income Tax कभी ये नहीं कहता बेटा कहां से पैसा आया, पॉकेट मारे हो किसी का, चोरी किए हो, दलाली लिए हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आपकी इनकम है, बिजनेस है वो आपका, चोरी करना बिजनेस है, रिटर्न भरो, <laughs> कोई दिक्कत नहीं है, this is your Profession. Legal illegal में कोई फर्क नहीं करता ये, इनकम is income. वो पुलिस डिपार्टमेंट देखेगा कि वो लीगल है या इलीगल है, वो Income Tax डिपार्टमेंट नहीं देखने जा रहा। क्लियर? इसके टैक्स लगाने का तरीका और दायरा बिल्कुल अलग है। मैं फिर बोलता हूं, अगर कोई पर्सन कोई इनकम अर्न करता है during the previous year business या Profession से, तो वो चार्ज होगा अंडर the head PGBP. अब फिर एक नई बात सामने आई इस एक लाइन को पढ़ने से। सर बिजनेस का मतलब मान लीजिए हमने सोचा हम किताबें बेचने का काम करेंगे और हमने केवल साल भर में एक ही किताब बेची, तो क्या वो बिजनेस हो गया? एक किताब बेचोगे तो बिजनेस कहलाएगा? हाँ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका वो जो ट्रांजैक्शन है कितने फ्रीक्वेंट तरीके से हुआ, उससे कोई लेना देना नहीं। बार बार हो रहा है या केवल एक बार हो रहा है, इससे भी कोई लेना देना नहीं है। अब मैं दोबारा पढ़ता हूं, if any person earns any income. अच्छा, फिर एक नई बात आई, सर आप ना हम लोग को पढ़ा रहे हैं प्रॉफिट या गेन, हम लोग किसकी बात नहीं कर रहे, हम इसकी कोई बात, अरे बोलो ना, अच्छा कर रहे हैं, अरे हाँ बात तो सही बोल दिए। हम प्रॉफिट्स के साथ साथ लॉसेस की भी बात करते हैं। हमारे इस एक्ट का नाम है Income Tax एक्ट, हाँ या ना, 1960। इसका नाम लॉस टैक्स एक्ट नहीं है। क्या नाम है? इनकम का मतलब होता है आपका Positive income as well as gain का मतलब होता है आपका positive gain as well as result pass हो गए, तो पास का मतलब पॉजिटिव पास भी होता है और नेगेटिव पास भी होता है। बात समझ में? जो लोग बहुत आशावादी होते हैं ना, उनसे को क्या हुआ, पास हो गए लेकिन नेगेटिव में, मतलब फेल हो गए, वो फेल वर्ड नहीं बोलना चाहते। तो कहा गया income arising on any income arising to any person, किसी भी पर्सन को कोई इनकम अराइज होती है by way of profit on gains, profit और gains from its business और profession carried on by him, carried on by him at any time, किसी भी समय, फ्रीक्वेंट वे में होना जरूरी नहीं है। During the previous year shall be charged to tax under the head PGBP. This is the normal sentence जो हमने अभी तक PGBP के बारे में जाना। If any person have income arising from business or profession carried on by him at any time during the previous year shall be charged to tax under the head PGBP. बात खत्म हो गई। क्लियर हुआ? फर्स्ट सेंटेंस में किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना? अच्छा जी, section 28, any income arising from business or profession arising to any person from business or profession carried by him at any time during the previous year shall be charged to tax under the head PGBP. ठीक, सेकंड पॉइंट, अब सुनना, अब इस सेक्शन की तो चीजें सामने आएँगी।
सुन लो, बिल्कुल डिफरेंट है, एक एक चीज समझ। In case of an export assessee, अगर कोई एक्सपोर्ट करने वाला एसएससी है, क्या बोला मैंने? In case of an export assessee, लिखने से अच्छा समझना है। अगर कोई एक्सपोर्ट एसएससी है तो ये ये इनकम भी उसकी PGBP में जाएँगी। अगर कोई एक्सपोर्ट एसएससी है तो उसको अगर कोई ये इनकम अर्न होती है तो वो PGBP में जाएँगी। सेक्शन 28 उसको भी कवर करता है। अलग से कवर करने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि केवल अगर इतना लिख देते ऊपर वाला हिस्सा तो शायद ये यहां पर कवर नहीं होता। पहला पॉइंट है profit on sale of import licence. सोचो हम किसको ट्रांसफर करने की बात कर रहे हैं, और import licence, licence is a capital asset. Licence हमारे क्या होते हैं? कैपिटल एसेट होते हैं। लाइसेंस क्या होते हैं? कैपिटल एसेट्स होते हैं। ये मेरे लिए एसेट्स है। लाइसेंस क्या होते हैं? एसेट्स होती है। और किसी कैपिटल एसेट को ट्रांसफर करोगे तो कौन सा प्रॉफिट अर्न होता है? कैपिटल गेन अर्न होता है। क्या अर्न होता है? लेकिन सोचो PGBP कहता है अगर आपके पास कोई इंपोर्ट लाइसेंस है उसको ट्रांसफर करोगे तो PGBP अराइज होगा, कैपिटल गेन में मत ले जाना। यानी अगर ये सेंटेंस यहां नहीं दिया होता तो शायद हम इसको कहां टैक्स लगाते? कैपिटल गेन में। अब यहां दिया है तो कहां टैक्स लगाएंगे? PGBP में। Is it clear? तो profit on sale of import licence, तो जब हम पढ़ेंगे कैपिटल गेन तो वहां पर समझ में आएगा कि सारी चीजें कैपिटल एसेट्स होती हैं, इन पांच चीजों को छोड़कर सारी चीजें कैपिटल एसेट होती हैं, इन पांच चीजों को छोड़कर सारी चीजें कैपिटल एसेट होती हैं। तो ये भी कैपिटल एसेट ही होती है, लेकिन इसको अब वहां पर कन्वर्ट नहीं किया, वहां पर नहीं रखा गया, कहां रखा गया? PGBP में। क्यों रखा गया? रीजन जानना चाहते हो? नहीं जानना चाहते? होता क्या है, ढंग से सुनना, कि ये मिस्टर एक्स है, ये इंपोर्ट करता है सामान चाइना से और ये इंडिया में है। अगर ये इंडिया से ही सामान खरीदता तो इसके लिए कॉस्ट होती बीस रुपए, कितनी? पर केजी। अब ये चाइना से ले रहा है, उसके लिए कॉस्ट पड़ रही है कितनी?
तुम भी बिजनेसमैन हो, अगर तुम्हें डिमांड है किसी सामान की, रॉ मटेरियल की नीड है, और चाइना से वो सामान तुम बारह रुपए में मंगा सकते हो और इंडिया से वही सामान बीस रुपए में बाय करना पड़ता है, तो कहां से बाय करोगे? बोलो ना। बट ऑब्वियस है, तो यहां के धंधे तो बंद कर दो तुम। यहां की सरकार कोशिश करेगी कि सारा सामान कहां से आए, चाइना से आए, और यहां के लोग अपने दरवाजे बंद कर दे, बिजनेस बंद करके घर पे बैठ जाए। हाँ, सस्ता आ रहा है भाई। चाइना ने अपने आप बोल रखा है कि हिंदुस्तान के मार्केट को तबाह कर दो। अरे मजाक नहीं कर रहा कि यहां के मार्केट को तबाह कर दो, जितना सपोर्ट चाहिए उतना ले लो, इकोनॉमिकली जितना सपोर्ट चाहिए वो ले लो, सस्ते में सामान बेचो। अरे चाइना में कभी होली दिवाली नहीं मनाई जाती, लेकिन उनके कलर हम लोग खेलते हैं, उनके पटाखे हम लोग छोड़ते हैं, हाँ या ना? हर चीज में उनके दिए अब हम लोग जलाते हैं, उनकी लाइट्स हम लोग जलाते हैं। क्या है मतलब, उसने पूरा हमारे मार्केट पर क्या कर लिया है, कैप्चर तो कर लिया। अगर ये बारह रुपए से सामान खरीदता है तो यहां की डोमेस्टिक इंडस्ट्री क्या हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। तो गवर्नमेंट ने कहा हम ऐसा नहीं होने देंगे, हम ड्यूटीज लगाएंगे। क्या लगाएंगे? ऐसा नहीं है इंडिया नहीं कहती है एक्सपोर्ट मत करो, इंडिया कहती है तुम भी चाइना के मार्केट को बर्बाद करो अगर कुवत है तो, तुम भी क्या करो। लेकिन कहां कुवत है, वहां असिस्टेंस बहुत ज्यादा है, यहां असिस्टेंस बहुत कम है। अच्छा, चाइना ने अपने लोगों को बोला हिंदुस्तान के मार्केट को बर्बाद करो, गवर्नमेंट ने कहा ठीक है, तेरी बिल्ली तुझी पे म्याऊं, हम अपने लोगों को बोल देंगे। सुनो, अगर ये मार्केट रशिया का है, दो मिनट के लिए समझना, अगर ये मिस्टर एक्स सामान कहां सेल करता है, रशिया में सेल करता है, अगर वो इंडिया से सामान खरीदेगा तो कितने का पड़ेगा, और ये बेचता तीस रुपए में है, हाँ या ना? वहीं चाइना वाला डायरेक्ट रशिया में माल बेचता है पंद्रह रुपए में। तो लोग किसका खरीदेंगे, रशिया कहां से खरीदेगा, इंडिया से खरीदेगा या चाइना से खरीदेगा? तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक, तेरी बिल्ली तुझी पे मैं हूं। अब अगर कोई इंडियन पर्सन, यहां का बिजनेसमैन चाइना से सामान खरीदता है और उसको दूसरे देशों में बेच देता है, तो कितने में खरीदो बेटा? तुम चौदह रुपए में बेचो।
इंपोर्ट करके क्या करो, इंपोर्ट करके डोमेस्टिक मार्केट में मत ले आना इसको, यहां के मार्केट में मत बेचना। अगर कोई एक्सपोर्ट करने वाला बंदा है, वो अपना इंपोर्ट लाइसेंस बेच रहा है। अब बात समझ में आई? क्लियर हुआ कंसेप्ट? नहीं कि अगर कोई एक्सपोर्ट करने वाला इंडिया का बंदा जो सामान को इंपोर्ट करके बेचता है, उसके लिए यह है कि अगर कोई एक्सपोर्ट करता है in case of an export assessee, और वो लाइसेंस लेता है किस चीज का, इंपोर्ट लाइसेंस, गवर्नमेंट ने अब इसको लाइसेंस दे दिया, लाइसेंस दे दिया, सामान खरीदो, सस्ते में खरीदो और दूसरे देशों में बेचो अपनी ब्रांडिंग लगा करके, क्या दिक्कत है? मेड इन इंडिया हो गया, नहीं समझे? इसका मार्केट खराब होगा। ये रशिया में पंद्रह रुपए पर चूना लगाता था, तुम चौदह रुपए में चूना लगाओ, नहीं समझे? या पंद्रह में ही बेचो, क्या दिक्कत है? फाइट तो करने के बराबर हुए। अब समझ में आया? तो अगर कोई एक्सपोर्ट एसएससी है, वो इंपोर्ट लाइसेंस लेता है, क्या लेता है? तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है, तू दो लाख किलो सामान खरीदना चाइना से, कितना? एक साल में तुमको हम इतनी परमिशन देते हैं बारह रुपए पर। यानी अगर ये इंडिया से खरीदता तो आठ रुपए का नुकसान होता, टोटल कितना नुकसान होता? सोलह लाख का। अब इसके पास वो लाइसेंस पड़ा है, लेकिन इसने लाइसेंस को समय के पहले बेच दिया, डेढ़ लाख किलो खरीद लिया है, अभी भी कितना खरीद सकता है? पचास हजार और खरीद सकता है। कितने रुपए के हिसाब से सस्ता पड़ेगा? आठ रुपए के हिसाब से सस्ता पड़ेगा। पचास हजार का आठ रुपए के हिसाब से चार लाख का अभी ये फायदा उठा सकता है, अपने बिजनेस प्रॉफिट्स को बढ़ा सकता है। सामान खरीदेंगे तो मेरा PGBP में आएगा ना, ट्रेडिंग अकाउंट में डेबिट में आएगा ना, और अगर सामान सस्ते में खरीदेंगे तो हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा ना, नहीं बढ़ेगा? बढ़ेगा ना। तो अगर सस्ते में हम सामान खरीदते हैं तो हमारा प्रॉफिट बढ़ता है। अभी भी हमारे पास लाइसेंस पचास हजार का बचा हुआ है, आठ रुपए के हिसाब से हम सस्ते में खरीद सकते हैं, यानी हमारे बिजनेस में चार लाख का प्रॉफिट अभी भी हो सकता है, हो सकता है अगर हम वो पचास हजार रुपए का पचास हजार किलो सामान और खरीद लें तो। लेकिन इसने क्या किया, ये लाइसेंस बेच दिया। पचास हजार किलो का जो लाइसेंस बचा हुआ था, इसने लाइसेंस दूसरे किसी को बेच दिया तीन रुपए के हिसाब से कि बेटा अब तुम ही सस्ते में खरीद लेना। बोलो, लाइसेंस ट्रांसफर करने के रूल्स रेगुलेशन होंगे, वो हम नहीं जान रहे अभी। तो यानी कि इसने कितना कमा सकता था, अब कितना आया उस लाइसेंस से और कितना कमाया?
इसका मतलब ढाई लाख तो वो कमाएगा जो खरीदा है लाइसेंस। इसका मतलब ये डेढ़ लाख जो कमाया उस चार लाख के बदले है जो ये कमा सकता था। वो चार लाख का नुकसान कहां हुआ? PGBP में। तो ये डेढ़ लाख का फायदा कहां जाना चाहिए? वो तुम ही लोग बोल रहे हो, मैं नहीं बोल रहा। अब बात समझ में आई क्यों आया PGBP में? अब समझ में आया ये लाइन? केवल बताओ, एक छोटी सी लाइन समझाने के लिए इतना नहीं समझ में आई बात। In case of an export assessee profit on sale of import licence. दूसरा है आपका ड्यूटी ड्रॉबैक। क्या है? थर्ड है cash assistance, and the last one is profit on transfer of duty entitlement passbook, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं डीईपीबी। अब सुनना ढंग से, पॉइंट नंबर टू is over. जिस तरह हमको गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया कि तुम विदेश से सामान खरीद सकते हो, तब खरीद सकते हो जब तुम्हारा पर्पस दूसरे देश में सामान बेचना है, तब उस केस की ये स्पेशल बात की गई। ऐसा नहीं कि हम चाइना से सामान नहीं खरीद सकते, कई चीजें फ्री होती है, आप खरीदो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हम ये नहीं करें कोई सामान नहीं खरीद सकते, बाकी सामान खरीद सकते हो। कई चीजों पर रेस्ट्रिक्शन लगे हुए हैं ताकि यहाँ की डोमेस्टिक इंडस्ट्री को हम सेफगार्ड दे सके। ऐसा ना हो वहां से सामान खरीदो, यहाँ के धंधे बंद कर दो, ठीक। चलो दूसरा है ड्यूटी ड्रॉबैक। ड्यूटी ड्रॉबैक क्या होता है? This is same. Government ने कहा तुम सामान खरीदो, टैक्स दे करके ले आना। क्या सामान खरीदना, इंपोर्ट करना, इंपोर्ट ड्यूटी दे देना, बाद में उसको हम तुम्हारे, तुम्हारे पास वापस कर देंगे, क्योंकि तुम क्या करते हो, एक्सपोर्ट कर रहे हो। मैंने सामान कहां से खरीदा? चाइना से। कितने रुपए पर? गवर्नमेंट ने हमारे ऊपर टैक्स लगा दिया, कितना रुपए? टोटल हमें कितना रुपया पड़ गया? ये सामान आ गया, ये ड्यूटी है, एक लाख किलो हमने सामान बनाया, खरीदा, इसमें से इंडिया से इंडिया में ही मैंने सामान बेच दिया साठ हजार किलो, इंडिया से इंडिया में ही। तो गवर्नमेंट ने कहा बेटा तेरा तो पैसा गया, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, मैंने तो रशिया में सामान बेचा है, कितना किलो? चालीस हजार। तो गवर्नमेंट कहेगी हाँ हाँ हाँ, तुम्हें दूसरे देशों में सामान बेचने के लिए सस्ता सामान चाहिए, तुमने इंडिया में तो यूज नहीं किया, ये पांच रुपए वापस ले लो, चालीस हजार इंटू पांच। नहीं समझ में आया? ये ड्यूटी ड्रॉबैक बैक कर दी गई हमको, तभी तो हम सामान बेच पाएंगे दूसरे देशों में, महंगे में कहां से बेच पाएंगे, तो ये भी तो हमको फायदा मिला। नहीं समझ में आई बात? सिंपल है। तो duty drawback, this is the second point. क्यों है, समझ में आया ना रीजन?
थर्ड है कैश असिस्टेंस। कैश असिस्टेंस का मतलब होता है गवर्नमेंट कहती है कि एक काम करो, तुम जितना भी सामान चाइना में बेचोगे, एक्सपोर्ट करोगे, जितने रुपए का बेचोगे उसका 20% हमसे ले लेना। कैश असिस्टेंस। तुम 10 करोड़ का सामान चाइना में बेचो, 20% हमसे पैसा ले लो, 2 करोड़ रुपए। नहीं समझे मेरी बात? तो हमारे लिए क्या हो रहा है, फायदा ही है नहीं? कहां टैक्सेबल होना चाहिए? PGBP में। कॉमन सेंस की चीज है। सामान महंगा पड़ रहा था, अब सामान सस्ता हो गया क्योंकि मैंने एक्सपोर्ट किया, तो PGBP का हिस्सा है। अच्छा, लास्ट वन, ये क्या है? Duty entitlement passbook. होता क्या है, गवर्नमेंट ना कहती है देखो तुम दूसरे देशों में एक्सपोर्ट करते हो, बार-बार तुमसे पैसा लेना, तुम्ही को वापस देना, तुम्ही से पैसा लेना और तुम्ही को वापस देना एक्सपोर्ट करने पर। एक काम करते हैं, हम तुम्हारे खाते में 5 लाख रुपए की क्रेडिट चढ़ा देते हैं। गवर्नमेंट ने ऐसे ही दे दिया, मतलब हमारे पास्ट, अ, एक्सपीरियंस को देखते हुए, पास्ट बिजनेस को देखते हुए या हमारे फ्यूचर को देखते हुए गवर्नमेंट ने मेरे खाते में 5 लाख रुपए चढ़ा दिए। होते तो करोड़ों रुपए हैं, 5 लाख रुपए चढ़ा दिए। मान लो मैंने, अब गवर्नमेंट ने खुद ही चढ़ाया, मैंने नहीं दिया गवर्नमेंट को, मैंने नहीं दिया, उसने मेरे खाते में डाल दिए 5 लाख। अब मैं एक्सपोर्ट करूंगा, क्या करूंगा? तो गवर्नमेंट को क्या चाहिए? टैक्स चाहिए। तो गवर्नमेंट कहेगी ठीक है, हम अपने खाते से अपने लिए ही टैक्स निकाल लेंगे। नहीं समझे? मैंने इसमें से 3 लाख रुपए यूज कर लिए, अभी भी इसमें कितना बाकी है? हम फायदा ले सकते हैं टैक्स का, ड्यूटी का। हमने किसी को ये बेच दिया, 2 लाख का फायदा किसी को 50,000 में बेच दिया, यानी हम अपने बिजनेस में 2 लाख का जो फायदा कमा सकते थे अब कमाएंगे क्या? नहीं। उसके बदले नुकसान हो गया ये, उसके बदले हमने कितना कमाया? 50,000। तो PGBP में नुकसान के बदले जो कमाएंगे वो PGBP में ही जाएगा। बात समझ में आई? तो profit on transfer of duty entitlement passbook. चलें आगे। तो अभी तक दो ही पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस किए। पहला देखा, इफ एनी पर्सन, और या प्रॉफिट और गेन फ्रॉम बिजनेस और profession carried on by a person at any time during the previous year shall be charged to tax under the head PGBP. दूसरा मैंने बताया in case of an export assessee, profit on sale of import licence, duty drawback, cash assistance and profit on sale of duty entitlement passbook. हटा सकते हैं, सुनना ढंग से।
हम ये किसको पकड़े, वो इतना मोटा है पकड़ने लायक है। <laughs> अपनी बात करो, तो असंभव को संभव बनाने की बात कर रहे हैं। अभिषेक को पकड़ते हैं, ठीक है ना। तो अभिषेक ना एक बहुत बड़ी कंपनी का एजेंट है, दलाल। <laughs> अभिषेक एक बहुत बड़ी कंपनी का दलाल है, एजेंट है, और कंपनी का नाम है, मान लेते हैं निरमा। ये इस कंपनी का एजेंट है। ये पूरा एरिया उसको आसपास का पूरा जोन मिला हुआ है सामान बेचने के लिए, और एक महीने में ये 5 करोड़ की सेल दिलवाता है। कितने की? कितने की? ठीक। कंपनी इससे दुखी होकर के वो एजेंसी हमको दे देती है। किसको दे देती है? और हम एक महीने में कितने रुपए की सेल करवा देते हैं? अब समझ में आया कंपनी दुखी क्यों थी इससे? हाँ या ना? कंपनी बहुत खुश हमसे, इससे नहीं हमसे। और कंपनी ने एक दिन हम थके मांदे घर पे पहुंचे, दरवाजा खोला, पैर के नीचे कुछ जैसे वो सर सर आवाज आई, वैसे उस मेरे पैर के नीचे सर सराहट आई। तो मैंने देखा कागज पड़ा हुआ है, कागज निकाला, खोला, हाँ क्या निकला बताओ, तू पढ़ के आया है, अच्छा बता तो दो क्या निकला। अच्छा हाँ देखो, हमको फॉरेन टूर का टिकट निकला था उसमें कि हम आपके काम धाम से बड़े खुश हैं, आप जाइए, ये 8 लाख रुपए हम आपको देते हैं, इसमें फॉरेन की टिकट है, फॉरेन जाइए और खर्च करिए 8 लाख रुपए। सारी थकावट मिट गई, बैग वैग पैक किए, वापस आए, शॉपिंग वगैरह करके वापस आए, फिर दरवाजा खोला, फिर पैरों के नीचे कुछ सर सर आवाज आई, उठाया तो Income Tax डिपार्टमेंट का नोटिस, उसमें लिखा था 8 लाख रुपए जो बेटा खर्च करके आए हो ना, वो तेरी PGBP है। क्या वो मेरा बिजनेस Profession का हिस्सा था? क्या वो मेरा बिजनेस से रिलेटेड था? हाँ हाँ, हम ना ये सेल करते ना कंपनी हमको वो टिकट देती।
हमने ये सेल दी तभी वो टिकट मिली, यानी जो हमें वो बेनिफिट मिला, जो परक्विजिट मिला, जो नॉन मॉनेटरी बेनिफिट मिला, वो हमारा ड्यू टू बिजनेस और Profession था। अगर हम वो बिजनेस या Profession एक्सरसाइज नहीं किए होते, अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिए होते, तो जिस तरह इसका बिजनेस खींचकर हमको दे दिया गया, हमारा भी बिजनेस किसी और को दे दिया गया होता। हाँ या ना? That is only and only due to the good performance या best performance in our business और Profession. तो अब कहा गया if any benefit और perquisite received by any person due to its business or exercising of the profession shall be charged to tax under the head PGBP। अब समझ में आई बात? नहीं समझ में आई? हटा सकते हैं ये। Any benefit or perquisites arising from business or exercising of profession. समझ में आया ना? सुनना ढंग से। कोई भी ऐसा कंपनसेशन, कोई भी ऐसा कंपनसेशन, क्षतिपूर्ति ड्यू टू और रिसीव्ड बाय एनी पर्सन जो बिजनेस चलाता हो, क्यों मिलेगा कंपनसेशन? क्यों मिलेगा ऐसा कंपनसेशन? रीजन? चलो कंपनसेशन को मारो दो मिनट के लिए गोली। Any amount due to और रिसीव्ड बाय एनी पर्सन, दो अलग-अलग सेंटेंस में बोल रहा हूं। पहला मैंने बोला था एनी कंपनसेशन ड्यू टू और रिसीव्ड बाय एनी पर्सन जो बिजनेस चलाता है। दूसरा मैंने बोला any amount due to और रिसीव्ड बाय एनी पर्सन, कोई पैसा हमें किसी दूसरे पर्सन से मिल रहा है। दूसरा वाला पहले बता देते हैं, any amount due to और रिसीव्ड बाय एनी पर्सन, सुनो, फॉर नॉट, क्या भाई फॉर नॉट क्या?
carrying out any business activity. पहला पॉइंट, हम ना ये पेन बनाते थे, ठीक चलता था। नटराज पेंसिल का नाम सुना है? अच्छा, अप्सरा पेंसिल का नाम सुना है? नटराज पेन भी बनाता था, पेंसिल भी बनाता था, इरेजर भी बनाता था। ये कंपनी भी पेंसिल और इरेजर बनाती थी। अब इस कंपनी ने सोचा हम भी पेन बनाएंगे। क्या सोचा? हम भी पेन बनाएंगे। जैसे ही इसने ये सोचा और काम करने लगा, इसका दिल धक्क से रह गया कि इसने तो मेरा बिजनेस वैसे ही काफी हद तक शेयर कर लिया है, अगर ये पेन भी बनाएगा तो मेरा ये बिजनेस भी शेयर हो जाएगा, हाँ या ना? ये गई इस कंपनी के पास और इसने इस कंपनी से बोला कि तू पेन बनाने का काम मत कर। इसने कहा क्यों ना करूं? कहा तू ये काम बंद कर दे वरना। तो इसने कहा क्या वरना? तो इसने कहा दस करोड़ दे दूंगा। कितना? वरना दस करोड़ दे दूंगा। इसने कहा कुछ तो किया नहीं है, ले लो दस करोड़, मतलब शुरू ही किया अभी। अब बताओ ये कहां जाएगा, इसके पास किस हेड में टैक्सेबल होगा? PGBP. क्यों? क्योंकि ये बिजनेस अगर कर रहा होता तो इसको कुछ न कुछ फायदा मिलता। अब ये फायदा नहीं मिलेगा, अब ये फायदा नहीं मिलेगा, वो नुकसान हो गया और उस नुकसान के बदले जो मिला वो फायदा है PGBP का। समझे मेरी बात? हमसे उसने ये नहीं कहा कि सारा बिजनेस बंद कर लो। I am not going to tell that to close down और शट डाउन द बिजनेस। मैंने ये नहीं लिखा है। मैंने लिखा है for not carrying out any business activity, किसी एक्टिविटी को मना किया है। बिजनेस क्लोज डाउन करने के लिए नहीं बोला, पूरा बिजनेस नहीं बंद करने के लिए बोला, तब तो कैपिटल गेन में चला जाएगा। केवल एक एक्टिविटी को बंद करने के लिए बोला है। Is it clear? पक्की बात? अरे बोल। तो ये कहां टैक्सेबल होगा? PGBP. दूसरा, फॉर नॉट, हमको कोई पैसा मिलता है for not sharing any know how, patent, copyright, licence, franchisee, formula और such type of commercial rights.
बोलो ना, समझ में आया? कुछ नहीं आया। सर क्या लिखा है वो तो बता दीजिए, बता सकते हो तो बताओ। हाँ बोलो बोलो।
नहीं उसको पेटेंट ले रहे कि हमारे अलावा तुम किसी और से शेयर नहीं करोगे, उसके बदले में।
मेरे पास कोई लाइसेंस है, पेटेंट है जिस पर मेरा ही अधिकार है, उस फॉर्मूले का यूज करते हुए तुम कोई बिजनेस नहीं कर सकते, वो मेरा पेटेंट है, वो मेरा अधिकार है। करोगे तो मेरी परमिशन लोगे और मैं परमिशन दूंगा तो कुछ पैसा लूंगा। नहीं समझे? हम बार बार ये कहानी, ये सारी एक कॉपीड कहानियां हैं जो मैं हर बार स्टार्ट होता है लेक्चर तो ये PGBP के फर्स्ट लेक्चर में सेम स्टोरीज बताता हूं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग ज्यादा अच्छे तरीके से क्लियर हो। फिर से वही कहानी जो मैं हर बार देता हूं इस पर भी बता दूं। जब हम लोग छोटे थे उस समय दूरदर्शन आता था, पे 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 वाला, ठीक है ना। और जब साढ़े आठ बजे न्यूज चैनल आते थे उस समय न्यू, न्यूज स्टार्ट होती थी आठ बजे, चित्रहार आता था और आठ बजकर तीस मिनट पर हम लोग के न्यूज आते थे। एक दिन न्यूज में आया, थोड़ा मिर्च मसाला लगाकर बताऊंगा, <laughs> उसमें कहा जाता है ना, ये कहानी सत्य घटनाओं पर आधारित है, लेकिन कहानी को नहीं, नहीं भाई, मनोरंजन बना, बना, मनोरंजक बनाने के उद्देश्य से इसमें कुछ हेर फेर की गई है, कुछ बोला जाता है ना डिस्क्लेमर में, तो वही है इसमें भी, पर्सनल ना हो जाना। तो हुआ क्या कि एक बंदा है, उसने पानी से पेट्रोल बनाना सीखा, उसने एक ऐसा फॉर्मूला ईजाद किया, और रियल की बात बता रहा हूं, ये नाइन्टीज की बात है, 95 96 के आसपास की बात है, अब याद नहीं एग्जैक्ट 97 भी हो सकता है। तो उसने फॉर्मूला बनाया क्या, पानी से पेट्रोल। अब पानी से पेट्रोल बनाया तो बट ऑब्वियस है दुनिया में हड़कंप मच गया। अब गल्फ कंट्रीज का क्या होगा, इंडिया में लोग ऐसे नल चलाएंगे, नीचे से क्या निकलेगा, पानी निकलेगा। अरे देखो पानी तो निकलता है, पेट्रोल निकलेगा ना, अगर यहाँ पानी निकलेगा <laughs> पेट्रोल निकलेगा। लोग ऐसे करके पीते थे, अब भरे भर करके जाएंगे। अब पूरे न्यूज पे छा गया। शनिवार को उसका डेट तय हुआ कि वो इंटरव्यू देगा और दुनिया को दिखाएगा पानी से पेट्रोल बनाने का फॉर्मूला। शनिवार को वो आया, नहीं बना पाया, <laughs> नहीं बना पाया। तो इसका मतलब वो क्या कर रहा था, अरे बोलो ना,
फार्मूला फार्मूला से
बेचेगा।
अब थोड़ा फ्लैशबैक में जाते हैं। एक दिन पहले कहानी के फ्लैशबैक में वो बैठा हुआ था अपने घर पे, तैयारी कर रहा था कि सुबह मुझे दूरदर्शन पे जाना है, दुनिया को बताना है पानी से पेट्रोल कैसे बनता है। तब तक दरवाजे पर खटखट हुई, दरवाजा खोला तो 8-10 ऊँट दिखे और कुछ शेख दिखे। <laughs> और उन्होंने बोला बेटा, अब उनकी लैंग्वेज तो बोलेंगे नहीं हम, बेटा अगर तूने कल बता दिया फॉर्मूला तो तू गया, दुनिया छोड़ देगा, यहाँ तो ये 50 करोड़ रुपए रख और फॉर्मूला भूल जा, यहाँ तो तू दुनिया से उठ जा, क्या चाहिए? तो उसने कहा इधर ही रहने दो, 50 करोड़ दे दो, ज्यादा इधर उधर नहीं करेंगे। उसने देखो किस चीज का पैसा पाया, फॉर्मूला शेयर ना करने का। अगले दिन भूल गया वो, पक्की बात है। ये वही है कि अगर कोई बिजनेसमैन है, मेरे पास कोई पेटेंट है, कॉपीराइट है, फ्रेंचाइजी है, फॉर्मूला है, लाइसेंस है, कुछ भी है जो कॉमर्शियल राइट्स है मेरा, अगर मैं उसको किसी को शेयर करने से मना कर दिया जाए, कोई आता है कहता है तेरे पास ये फॉर्मूला है, तू बिजनेस करता है, खबरदार जो इस किसको किसी दूसरे को शेयर किया, अपने तक ही रखना, तू बिजनेस कर ठीक है, लेकिन किसी को ये लो 50 करोड़ रुपए, 10 करोड़ रुपए, समझे, अपने बिजनेस इंटरेस्ट को ठीक करने के लिए दूसरे को हमने पैसा दे दिया। ये भी इसकी कौन सी कमाई है PGBP की, क्योंकि अगर वो शेयर करता तो इसका कौन सा कमाई होता PGBP का। अब ये क्या लूज कर रहा है, PGBP का प्रॉफिट लॉस में जा रहा है। अब जो मैंने दिया वो किसके अगेंस्ट है, उसी लॉस के अगेंस्ट है, तो कहां टैक्सेबल होगा, PGBP में। अब समझ में आई बात। तो अब तक मैंने बताया, पहला मैंने बताया एनी प्रॉफिट और gain arising from any business और profession carried by carried on by an assessee at any time during the previous year shall be charged to tax under the head PGBP. Normal definition थी, नॉर्मल पॉइंट्स थे। दूसरा मैंने बताया in case of an export assessee profit on sale of import licence, duty drawback, cash assistance and profit on transfer of duty entitlement passbook. Third मैंने बताया any profit, any benefit, any non monetary benefit और perquisite arising from business और exercising of the profession. Next मैंने बताया any amount due to और receipt by any person for not, for not, for what, for not, for not carrying out any business activity, for not, for what, for not sharing any business, for not sharing any know-how, patent, copyright, franchisee, license, formula और such type of commercial rights. समझ में आया? और जब मैंने ये सेंटेंस स्टार्ट किया था, मैंने कहा था कि इसके साथ साथ हम तुरंत एक करेंगे एनी कंपनसेशन वाला, हाँ या ना? यहां तो कंपनसेशन था नहीं, ड्यू टू और रिसीट बाय।
हमने सुन लो इधर कहानी सुनना, ये अरविंद है और ये शुभम है। अरविंद ने शुभम से कहा कि तुम हमें पूरे साल भर में 2 लाख किलो माल मटेरियल सेल करना, 2,40,000 कितना, और इसका रेट ले लेना 10 रुपए के हिसाब से। शुभम फूल कर कुप्पा हो गया, साल भर का ऑर्डर एक बार में मिल गया, हाँ या ना? उसने डन डनाडन डन कर दिया, लेकिन उसे नहीं मालूम था कि ये उसके जाल में फंस चुका है। किसके? शुभम के, अरे अरविंद के। अरविंद को मालूम था कि आने वाले समय में इसका दाम बढ़ेगा, 10 की जगह 14-15 हो जाएगा, शॉर्टेज होने वाली है, एग्रीमेंट कर लेते हैं, फिर वो जाने उसका काम जाने, हाँ या ना? फ्यूचर में इसने लगभग लगभग 40,000 किलो मटेरियल खरीद लिया, उसके बाद अभी इसको 2 लाख और सप्लाई करनी है 10 महीनों में, तब तक इसका दाम मार्केट में 15 रुपए हो गया। कितना हो गया? क्या अब ये बेचेगा इसको 10 रुपए में? क्यों? एग्रीमेंट है भाई, कहाँ सरक सकता है, कहीं नहीं हिलेगा वो। अरे बोलो ना, माल बेचना ही पड़ेगा, और अगर बेटा नहीं बेचे तो एग्रीमेंट में लिखा है कि 5 लाख रुपए कंपनसेशन देना पड़ेगा, 2 लाख रुपए कंपनसेशन देना पड़ेगा। मान लेते हैं 1 लाख रुपए, नहीं तो ज्यादा हो जाएगा इसके, 1 लाख रुपए कंपनसेशन देना पड़ेगा। अब या तो 2 लाख किलो मटेरियल बेचो और 5 रुपए का नुकसान करो, हाँ या ना? कितना रुपए का नुकसान हो जाएगा? 10 लाख। या तो फिर इसको 1 लाख रुपए का कंपनसेशन दे करके टाटा और बाय बाय बोल दो। सोचो माल बेचना था, नहीं बेचना चाह रहे तो भी बेचना पड़ेगा, क्या करें? 1 लाख दे देगा? हाँ, 1 लाख ले लो बेटा और किनारे हो जाओ। तो देखो ट्रैपिंग में तो फंस गए, तो बैठे बैठे 1 लाख रुपए कमा लिया। ये सब गुण सीखो, देखो बिजनेस कितने तरीके से हो सकता है, नहीं सीखने को मिल रहा है, नहीं मिल रहा? अगर तुम्हें मालूम है 3 दिन बाद रेट बढ़ने वाला है तो किसी ऐसे सप्लायर के पास चले जाओ, उससे साल भर का एग्रीमेंट कर लो और उससे नोट करवा लो और उसके बाद अगले दिन का वो पैसा लाओ। <laughs> नहीं समझे मेरी बात? एक लाख रुपए इसको मिल गया, लेकिन इसको नुकसान भी तो है। दो लाख पर ये दस लाख रुपए कमा सकता था, इसका प्रॉफिट बढ़ सकता था, अगर ये सस्ते दाम पर मिलता तो इसके बिजनेस का प्रॉफिट बढ़ता। अब क्या वो बिजनेस का प्रॉफिट बढ़ेगा? अब तो इसको महंगे में सामान खरीदना पड़ेगा, लॉस होगा, उस लॉस के अगेंस्ट इसको कंपनसेशन मिल गया, वो कंपनसेशन किस हेड में टैक्सेबल होगा? प्रॉफिट होता तो PGBP, लॉस है तो PGBP. अब समझ में आई बात? क्लियर है? ऐसा मत सोचना हमेशा यही फायदे में रहेगा, हाँ, उल्टा भी हो सकता है, दाम सात रुपए का भी हो सकता है क्या? और अगर दाम सात रुपए का हो गया तो क्या अरविंद शुभम से खरीदेगा? शुभम कहेगा खरीद खरीद, अरविंद कहेगा ना बाबा ना, कहेगा खरीद खरीद, कहेगा ना बाबा ना। हाँ, अब उल्टा हो गया। अरे हाँ भाई, नहीं समझे तो कहेगा ना, ये एक लाख रुपए तू रख ले, हमारा जान छोड़ो और एक लाख रुपए तू ले ले। उसने एक लाख रुपए लेकर इसकी जान छोड़ दी, तो इसको जो नुकसान हुआ किस हेड में नुकसान हुआ? PGBP में। उसको जो प्रॉफिट हुआ किस हेड में प्रॉफिट हुआ? PGBP में। अब समझ में आई बात? तो केवल वन साइडेड मत सोचना, दूसरा भी हो सकता है। बताओ क्या लिखें? देखो, any compensation due to और receipt by any person against termination, या तो बिजनेस के उस कॉन्ट्रैक्ट को जो हम इन दोनों के बीच में उसको बिल्कुल टर्मिनेट कर दो, खत्म कर दो, दो लाख रुपए कंपनसेशन दो, या तो रेट में चलो कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं बैठ करके, दस रुपए तय हुआ था ना, मार्केट रेट पंद्रह रुपए हो गया ना, चलो आगे से तेरह रुपए ले लेना और ये पचास हजार का कंपनसेशन रखो, तुम्हें भी कुछ नुकसान, हमें भी कुछ नुकसान। नहीं समझे मेरी बात? या तो टर्मिनेट कर दो पूरी तरह कॉन्ट्रैक्ट को, या उसमें मॉडिफिकेशन कर दो। मॉडिफिकेशन का मतलब होता है चेंज कर देना, टर्म्स कंडीशन जो पहले तय हुई थी दस रुपए वाली, अब उसको बढ़ाकर बारह या तेरह पर सेटिस्फाई कर देना और कुछ कंपनसेशन ले लेना या दे देना। अब समझ में आई बात? तो टर्मिनेशन और मॉडिफिकेशन नहीं है, मॉडिफिकेशन है, इसमें भी मोदी आ गया है। टर्मिनेशन और modification in terms of a contract relating to any company.
चले आगे। सर आपने ये लाइन जोड़ करके हमको कंफ्यूज कर दिया, कर दिया ना। टर्मिनेशन और modification in terms of a contract relating to any Indian firm और एजेंसी। अब तो कंफ्यूजन दूर हो गया? नहीं सर, अब कंफ्यूजन और बढ़ गया। यहां हमने ये नहीं लिखा था इंडियन कंपनियां नहीं, इसका मतलब यहां पर इंडियन और फॉरेन दोनों कंपनियां आ जाएंगी। हाँ या ना? किसी के साथ भी एग्रीमेंट हुआ हो, लेकिन अगर कंपनी से बाहर एग्रीमेंट हुआ है तो वहां केवल इंडियन फर्म और एजेंसीज के बीच के मैटर आएगा। Is it clear? आएंगे, न्यूमेरिकल पे आएगा, टेंशन ना लेना। अगर हम इसी पर ही अभी एग्जांपल्स और देते चले जाएंगे तो ये सेशन, <laughs> ये सेक्शन 28 आज तो नहीं खत्म होने वाला, ठीक। अदरवाइज इस सेक्शन को नॉर्मल जो टीचर्स होते हैं बहुत हल्के फुल्के में पढ़ाकर किनारे कर देते हैं, चलो सेक्शन 29 से स्टार्ट करते हैं, सेक्शन 28 को पूरा नहीं पढ़ाया जाता। इससे क्या होता है, यह जो आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग है वो क्लियर कभी नहीं हो पाता PGBP को लेकर के। देखो ना अब कौन कौन सी चीजें जो अब तक हम लोग सोचते थे कैपिटल गेन में जाएगा नहीं जाएगा, वो सारी चीजें अब समझ में आ रही है ना। 28 में किन किन चीजों को कवर किया गया है, अभी तो आधी लिस्ट भी नहीं हुई है। पॉइंट नंबर 6, अच्छा सॉरी इसी में सी। तो अगर कोई कंपनसेशन ड्यू टू और receipt by any person, termination और modification in terms of a contract relating to any Indian company और अदर कंपनी, तो हमने केवल एनी कंपनी लिख दिया तो इंडियन और अदर्स दोनों हो गए। टर्मिनेशन और modification in terms of a contract relating to any Indian firm और Indian agency, is it clear? बोलो। नेक्स्ट है, ढंग से सुनना, फिर से कहानी सुनने के लिए तैयार हो। हुआ ये था, देखो आज वो चीजें सही भी साबित हो रही हैं जो कभी पास्ट में हुआ, आज वो सामने दिख रही हैं, और हम ये कहानी कई सालों से सुना आ रहे हैं, लेकिन आज वो चीजें सच हो रही हैं। देखा जाए क्या हुआ ये कि रिलायंस ने डेटा फ्री कर दिया। क्या कर दिया? डेटा फ्री कर दिया। कुछ समय तक उसको नुकसान हुआ, हजारों करोड़ का नुकसान हुआ होगा, थोड़ा बहुत नुकसान नहीं हुआ। सर ऐसे कैसे? उसको पूरी लाइनें बिछानी पड़ी होंगी पूरे ऑल ओवर इंडिया में, फाइबर लाइंस, कॉस्ट आई होगी। उसके बाद उसने कहा हम फ्री में देंगे, यहां बहुत सस्ता देंगे। जहां पर हम लोग एक जीबी दो सौ पचास रुपए या टू फिफ्टी वन का बाय करते थे, वहां पर एक जीबी की कीमत पंद्रह सोलह रुपए हो गई, दस रुपए हो गई ऑन एन एवरेज। कितना फर्क आ गया। अब कंपटीशन में दूसरी कंपनियां भी आई, हम भी लड़ेंगे। क्या उसने, रिलायंस ने अपना ये पैसा, जियो ने अपना पैसा ये सिक्योर कर रखा था। क्या कर रखा था? सिक्योर कर रखा था। मान लेते हैं ये कंपनी आई, इसने धूम मचा दी, बीएसएनएल लगी गिरने, एमटीएनएल लगी गिरने, कोई पूछ ही नहीं रहा है क्यों हम एक कॉल दो रुपए तीन रुपए करेंगे, हम फ्री वाला बात करेंगे। नहीं समझे, हम फ्री वाली बात करेंगे। अब ये कंपनी ऊपर चढ़ती गई, दूसरी कंपनियां नीचे जाती गई। अब बीएसएनएल को टेंशन हुई, वो गई इसके पास, रिलायंस के पास, और रिलायंस ने अपने एक्सपर्ट्स बैठा रखे हैं, बिल्कुल अच्छे अच्छे एक्सपर्ट्स बैठा रखे हैं जो उस पर एनालिसिस करते रहते हैं। बीएसएनएल ने पूछा भाई क्या है तुम्हारे पास, बता दो। तो उसने कहा ये छह बंदे हैं जो हमारे बिजनेस को संभालते हैं, इनके ऊपर छोड़ दिया है, ये लोग केवल एनालिसिस करते हैं, उसी के हिसाब से काम करते हैं, हमने फ्रीडम दे दिया, ये छह मेरे की फैक्टर हैं, नौ रत्न नहीं है, छह रत्न है, ठीक है ना। तो उसने कहा एक रत्न हमें भी दे दो। <laughs> कितना? मतलब एक डायरेक्टर हमें भी दे दो, इसमें से एक एक्सपर्ट हमें भी दे दो। तो उसने कहा ऐसे कैसे दे दें, पचास करोड़ का है एक बंदा, कितने का? हम ट्रांसफर तो कर देंगे अपना मैनेजमेंट तुम्हारे पास, लेकिन कितना लेंगे? पचास करोड़। तो बीएसएनएल कही ठीक है, इतने हजारों करोड़ का नुकसान हो रहा है, पचास करोड़ और सही। उसने एग्रीमेंट कर लिया। अब जब वो उसके मैनेजमेंट के पार्ट को ले जाने लगे, या आप समझ लो एक बंदे को ले जाने लगे, तो रिलायंस वाले ने चुप्पे से उसके कान में कहा बेटा बर्बाद करके आना, तुम्हें सौ करोड़ दूंगा। <laughs> नहीं समझे, ठीक है ना। लेकिन देखो तो इस रिलायंस वाले ने अपने मैनेजमेंट के एक हिस्से को गवर्नमेंट को दे दिया ना, नहीं दिया? गवर्नमेंट ने इसके बदले क्या दिया? कंपनसेशन। अगर ये बंदा इसके पास रहता तो इसके बिजनेस को और प्रॉफिट होता। अब वो क्या होगा? नुकसान। उस नुकसान के अगेंस्ट सिख को क्या मिला? कंपनसेशन। तो यही है, any compensation due to और receipt, vesting of the management, In favour of government. Vesting of the management of any property or business in favor of the government or any corporation owned or controlled by the government. चलो मैंने कहानी दूसरे तरीके से बताई, कोई दिक्कत नहीं ना है, समझ में आया स्टोरी ना? हटा दें, हटा सकते हैं, समझ में आया। अब तक टोटल पांच पॉइंट बताए हैं। Any salary, bonus, commission, interest or any remuneration receipt by any partner from its partnership firm. अरे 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 सर, ये क्या बोल दिया आपने? इधर देखो, इधर देखो, एक फर्म है जिसके तीन पार्टनर हैं, मेसर्स एक्स वाई जेड। इस फर्म ने अपने पीएल अकाउंट से सैलरी दी एक्स को पचास हजार, क्या दिया? वाई को दिया एक लाख और कमीशन दिया जेड को डेढ़ लाख और इंटरेस्ट दिया टू वाई। हाँ या ना? फर्म दे सकती है, नहीं दे सकती? दे सकती है। एक्स को मिलेगा ये पैसा, कहां टैक्सेबल होगा? हाँ? मतलब PGBP पढ़ा रहे, कुछ भी उसमें ट्रांसफर कर दोगे। कैपिटल एसेट बेची कहां जाएगा? PGBP. अरे सैलरी मिली है, कहां टैक्सेबल होगा भाई? अगर हमको सैलरी मिले कहां टैक्सेबल होगा? कॉमन सेंस की चीज है, कहां टैक्सेबल होगा? मतलब सुई अटकी हुई है, कहां टैक्सेबल होगा? काहे? हाँ, Any salary, bonus, commission, interest और any other remuneration received by any partner. Partners को कुछ भी दे दो सैलरी बोनस कमीशन के नाम से, पार्टनर्स के हाथ में, ये नहीं सैलरी आई तो सैलरी हेड में ले जाओ, इंटरेस्ट आया तो अदर सोर्सेज में ले जाओ, ना बाबा ना। जो कुछ भी मिलेगा पार्टनर्स को अपने फर्म से वो सारा का सारा पार्टनर्स के हाथ में PGBP में होगा, क्योंकि पार्टनरशिप फर्म और पार्टनर एक तरह से देखो तो करने वाले तो वही काम है, ये तो पैसे का बंटवारा हो रहा है। अगर ये बंटवारा नहीं हुआ होता तो किस हेड में टैक्सेबल होता ये सब? फर्म तो PGBP में ही टैक्स दे रही होती। अगर ये नहीं बांटा जाता तो किस हेड में फर्म को टैक्स देना पड़ता? PGBP में। हाँ या ना? फर्म ने बांट दिया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, गया तो मालिकों के पास ही है, कहां टैक्सेबल होगा? PGBP में। तो अगर ये लाइन यहां नहीं लिखी होती, हम्म, अगर ये लाइन यहां नहीं लिखी होती तो कहां टैक्स लगाए होते? सैलरी में, अदर सोर्सेज में, जहां जैसी जरूरत होती। लेकिन अब इस लाइन के आ जाने से तुम लोग मजबूर हो कि तुम कहां टैक्स लगाओ? PGBP में। कोई डाउट हो यहां तक तो बता सकते हो। नेक्स्ट है तुम लोग का, अब देखो बोर होना शुरू हो गए होगे, कितना चलेगा सर, नंबर इसी पर ही मिलेंगे, फ्यूचर में इसी से ही कमाओगे। कहां कमाओगे? फ्यूचर में, है कि नहीं? एक टीचर थी, उसने एक बच्चे से बोला क्या लिखा है ये? हाँ क्या लिखा है ये? ये क्या दिख रहा है तुमको इंसान? <laughs> क्या लिखा है? उसने कहा इलेक्ट्रिसिटी। तो उसने कहा नहीं बेटा ये इलेक्ट्रिसिटी है, बोल इलेक्ट्रिसिटी। तो उसने कहा इलेक्ट्रिसिटी। तो उसने कहा नहीं बेटा बोल इलेक्ट्रिसिटी। कह रहे नहीं इलेक्ट्रिसिटी। जा अपने पिता को बुला कर ला। उसके पिता आए तो उनसे कह रही मैंने बच्चे को कहा ये इलेक्ट्रिसिटी है, तो कह रहा है इलेक्ट्रिसिटी, आप ही समझाइए। कह रहे सही तो बोल रहा है इलेक्ट्रिसिटी, <laughs> क्या गलत बोल रहा है, आप गलत पढ़ा रहे हैं। तो अब मैम को लगा गुस्सा, दोनों को ले गई प्रिंसिपल के पास। प्रिंसिपल से कही कि ये देखिए हम तब कल से समझा रहे हैं इन लोग को, जैसा बेटा वैसा बाप, वो भी इलेक्ट्रिसिटी ये भी इलेक्ट्रिसिटी, समझ ही नहीं रहे। तो प्रिंसिपल ने कहा मैं तो लड़के का नाम काट दूंगी अपनी स्कूल से। तो उसने कहा नहीं मैम ऐसा मत करिए, नहीं तो मेरे बच्चे का फटूरे खराब हो जाएगा। <laughs> क्या खराब हो जाएगा? ठीक है ना, तो वैसा ही था उनका। Any sum receipt under key man insurance policy, और मैं इसके बारे में कुछ नहीं बताने जा रहा। सर बता दीजिए, कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने जब आपको चैप्टर नंबर वन इंट्रोडक्शन पढ़ाया था तो उसी समय मैंने की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी सारा का सारा बता दिया था। नहीं बताया था तो बता देते। सुनो इधर, बताने में क्या है, देखो इधर, की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होता है? वो बंदा जिसके हाथ में क्या हो, बस यही सोच है तुम लोगों की घटिया। की मैन का मतलब ऐसा बंदा जो हमारे बिजनेस में चाबी की तरह काम करे, चाबी लेकर घूमे नहीं। क्या चाबी लेकर घूमने वाला की मैन होता है? वो भी हो सकता है, कौन मना कर रहा है? चपरासी भी की मैन हो सकता है। अब ये मत समझना जेब में चाबी है इसलिए हम उसको बोल रहे हैं। कोई भी ऐसा बंदा जिसके बिजनेस में रहने या ना रहने से हमारे बिजनेस को फायदा या नुकसान होता हो, वो हमारे लिए की मैन है। ही मैन नहीं, की मैन है, ठीक है ना? कौन सा है? हाँ। तो बताओ, की मैन बन गई, सुपर नहीं, ही मैन बन गई, सुपरमैन बन गई, अब आने वाले समय में की मैन बननी बाकी है, बन जाएगी। तो ये की मैन है, इसका मैंने इंश्योरेंस करवा लिया। पूछो क्यों? सोचो, मेरे यहाँ एक आदमी है मिस्टर एक्स, जो बिजनेस में रहता है ना तो बहुत फायदा देता है, लोगों को बहुत खुश कर देता है। लोग अब सामान आते हैं, देखो ना, कभी-कभी तुम लोग सामान लेने जाते हो किसी दुकानदार के पास, इसलिए क्योंकि उसके पास कोई एक ऐसा स्टाफ होता है जो बड़ा ही खुश मिजाज का होता है, वो आपको सामान दिल खोल करके दिखाता है, भैया क्या चाहिए आपको, अरे कोई दिक्कत नहीं, ले जाओ सामान, क्या दिक्कत है, वापस कर देना ना, समझ में आए। ऐसे लोग तो सबको पसंद आते हैं, है कि नहीं? तो कुछ ऐसा ही था, वो सामान खूब बेचता था, या कह सकते हो लपेटने में <laughs> माहिर था। <laughs> तो, तो ऐसे आदमी, सुनो, अब इसका मैंने इंश्योरेंस करवा दिया कि मैंने इंश्योरेंस पॉलिसी ले ली। अगर कल इसकी डेथ हो जाए हमारे बिजनेस को नुकसान होगा, पैसा मिलना चाहिए, इंश्योरेंस कंपनी हमको देगी। अब इंश्योरेंस कंपनी हमको देगी, क्यों दी उसने? क्योंकि मेरे बिजनेस को नुकसान होने लगा और मैंने उसका इंश्योरेंस करवाया था। इंश्योरेंस किसका करवाया था मैंने और किसने करवाया था? मेसर्स वाई एंड ब्रदर्स ने। किसका इंश्योरेंस करवाया? कल इसकी डेथ हो जाए तो ये पैसा किसको मिलेगा?
को मिलेगा जो करवाया था
घर वालों को मिलेगा या इसको मिलेगा?
सर वाई को मिलेगा।
नहीं, भाई को क्यों मिलेगा वही तो पूछ रहा हूं।
क्योंकि उसका बिजनेस अफेक्ट हो रहा है उसके वजह से।
हाँ, इंश्योरेंस इसी ने करवाया अपने फायदे के लिए, तो अब जो पैसा मिलेगा इसी को मिलेगा, हाँ या ना, ताकि वो नुकसान कम हो सके। तो कहां टैक्सेबल होगा? PGBP पे। किस नुकसान के अगेंस्ट? PGBP के नुकसान के अगेंस्ट कुछ भी मिलेगा वो PGBP का प्रॉफिट होगा। आ गया, हाँ या ना? लेकिन अगर ये मेसर्स वाई एंड ब्रदर्स थोड़े भावुक हो जाए इमोशनली, इसके घर वालों को कुछ दे दे, फैमिली मेंबर्स के कुछ पैसा चला जाए, मान लेते हैं 10 लाख मिला, 2 लाख यहां चला गया, तो इसके पास 8 लाख टैक्सेबल होगा और इनके पास 2 लाख। किस हेड में? हम्म, सैलरी इंप्लॉई को देते हैं तो मिलता है, ये सैलरी इसके घर वाले का नौकर है, उसके, उसके अदर सोर्सेज में जाएगा। बात समझ में आई? सैलरी में नहीं जाएगा। इसका पैर टूट गया, हाँ, परमानेंटली डिसेबल्ड हो गया, काम करने के लायक नहीं है। अब की मैन इंश्योरेंस का पैसा इसको मिला 10 लाख, कहां टैक्सेबल होगा? PGBP. इसने 8 लाख रुपए लिया, 2 लाख किसको दिलवा दिया? मिस्टर एक्स को। तो मिस्टर एक्स के किस हेड में जाएगा? सैलरी में अब जाएगा, क्योंकि वो एम्प्लॉय की हैसियत से गया।
अभी
समझ में आई बात? मिस्टर एक्स चला जाए तो हमारा नुकसान होगा, उसको मेरे कंपटीटर ने पकड़ लिया, कितनी सैलरी देता है रे? कहता है 50,000, आजा तुझे 60,000 दूंगा। तो मेरा की मैन अब किसी दूसरे का ही मैन बन गया। <laughs> अरे अब मुझे 10 लाख रुपए मिले तो अब मुझे दया आएगी? <laughs> अब मैं उसको कुछ दूंगा? सारा 10 लाख रुपए को रखूंगा। अब समझ में आई? क्लियर है? ये होता है जो बड़ी-बड़ी कॉर्पोरेट कंपनियां होती हैं, दो एग्जांपल के नाम तौर पर लेते हैं, आईसीआईसीआई बैंक ने अपने 50 एम्प्लॉयज का सिलेक्शन किया, आईसीआईसीआई फाइनेंस ने, मान लेते हैं उसने 50 लोगों का सिलेक्शन किया, इंटरव्यू पर खर्च किया, उसकी इन हाउस ट्रेनिंग दी बाकायदा रेजिडेंशियल बेसिस पर, लाखों रुपए खर्च कर दिए और कहा देख आज से तेरी सैलरी 1 लाख रुपए। सब करने के बाद एचडीएफसी वाला गया, उसके कान में फुसफुस किया और 1,20,000 पर लेकर चला गया। <laughs> समझे मेरी बात? ये होता है। क्लियर हुआ? ट्रेनिंग एक कंपनी में करते हैं, ट्रेनिंग लेकर जाते दूसरी कंपनी में मजा लेने। मैं एक सेक्शन जो है, दो सेक-, दो पॉइंट्स बल्कि इस सेक्शन में छोड़ दे रहा हूं अभी। पहला है आपका, अ, अगर कोई ट्रेड या प्रोफेशनल्स की इनकम है, पॉइंट नंबर 8 है, इनकम ऑफ एनी ट्रेड और प्रोफेशनल्स।
ये हम लोग एओपी चैप्टर में देखेंगे, ठीक, जब आएगा तो उसी समय देखेंगे। और मैंने एक वर्ड यहां पर लिख दिया सेक्शन 35 एडी। जब ये मैं सेक्शन पढ़ाऊंगा सेक्शन 35 एडी, तो उस समय सारी कहानी बताने के बाद मैं वापस आपको फ्लैशबैक में आज की डेट में लेकर के आऊंगा। ये लगभग 7 या 8 क्लास 10 क्लास बाद आएगा, ये सेक्शन 6-7 क्लास बाद आएगा। तो उस समय मैं फिर से आपको ये वाली क्लास रिमाइंड करवाऊंगा कि देखो मैंने सेक्शन 28 पढ़ाते समय सेक्शन 35 एडी इस तरह लिख दिया था और मैंने उसके बारे में कुछ नहीं बताया था, तो आज वो समय आ गया है कि आज मैं आपको बताऊं, तो उस समय बताएंगे। That is it. अच्छा, एक अमेंडमेंट छूट गया, सॉरी। अमेंडमेंट आया है, अ, 2 साल पहले आ चुका है। The fair market value of inventory converted as a capital asset. अगर मेरे पास कोई इन्वेंट्री है, इस इन्वेंट्री का मतलब ये बिजनेस से रिलेटेड था, किससे रिलेटेड था, और इसको मैंने कन्वर्ट कर दिया कैपिटल एसेट में। मेरा काम था जमीनों को खरीदना और बेचना, तो जमीन मेरे लिए क्या थी? स्टॉक था। अब मैं सोच रहा हूं चलो मेरे पास जो ये एक जमीन है इसको हम अपने घर में यूज कर लेते हैं, या अपनी फैक्ट्री की बिल्डिंग बनवा लेते हैं। 50 जमीनें हैं मेरे पास, एक जमीन मैंने उसमें अपने लिए यूज कर ली। अब क्या मैं उसको बेच पाऊंगा? मेरे पास 50 प्लॉट थे, कितने? अब एक प्लॉट मैंने अपने लिए रख लिया, चाहे बिजनेस के लिए चाहे घर के लिए। खरीदा मैंने उसको बिजनेस के नाम से था, एक मैंने निकाल दिया, अब कितने बेच पाएंगे? हाँ या ना? वो जो एक मैंने निकाल दिया इसका मतलब ट्रांसफर तो हो गया, हाँ या ना? तो उसका PGBP निकाल लेना, जितने में ये बिक सकता है, जितने में ये बिक सकता है उसका प्रॉफिट निकालकर PGBP में ले जाओ। ये नहीं कि हमारा ही तो पैसा था, हमारे ही तो बिजनेस में था, मेरा ही तो खरीदा हुआ है, काहे का PGBP? अरे भैया उसकी सेल प्राइस निकाल लेना। अरे हंसने वाली बात नहीं है, सही बोल रहा हूं, ठीक। तो कहा fair market value of the inventory, अब इसकी फेयर मार्केट वैल्यू निकालो। मान लो तुमने ये जमीन खरीदी थी 5 लाख रुपए में, आज जब तुमने अपने घर के लिए इसको यूज करना है या बिजनेस के लिए यूज करना स्टार्ट किया, अपने लिए यूज करना स्टार्ट किया, तो इसकी मार्केट वैल्यू कितनी हो गई? 50 लाख। तो 45 लाख पर बाबू क्या निकाल लो? PGBP, उस पर टैक्स देना पड़ेगा। बोलो, सेक्शन 28 is over, done डना डन डन। दो पॉइंट मैंने छोड़ दिए हैं केवल। पहला पॉइंट मैंने छोड़ा है आपका ट्रेड और प्रोफेशनल्स की इनकम, जो हमने कहा एओपी में देखोगे तुम लोग, डिटेल में देखोगे। और सेक्शन 35 एडी, 35 एडी स्पेसिफाइड बिजनेस पर किए गए कैपिटल नेचर के खर्चों के बारे में बताता है। मैं फिर बोल रहा हूं, स्पेसिफाइड नेचर के बिजनेस पर किए गए कैपिटल नेचर के खर्चों के बारे में बताता है सेक्शन 35 एडी, ठीक।
थैंक यू बच्चों, ये था आपका सेक्शन 28। आगे हम लोग नेक्स्ट सेशन से स्टार्ट करेंगे। Thank you.